रक्षाबंधन सभी धूमधाम से मनाते हैं। बहन अपने भाई के कलाई पर राखी बांधती है। पर यह परंपरा शुरू कहाँ से हुई? इस परंपरा का संबंध महाभारत से है। एक बार भगवान कृष्ण की उंगली कट गई और खून बहने लगा। द्रौपदी ने फौरन अपनी साड़ी का किनारा फाड़कर श्री कृष्ण भगवान की उंगली पर बांध दिया था। श्री कृष्ण इस पवित्र बंधन पर कसम खाई थी कि वो अपनी पूरी जिंदगी द्रौपदी की रक्षा करेंगे। तभी से यह रक्षाबंधन का अर्थ रक्षा करने वाला हो गया और तभी से बहनें अपनी भाइयों की कलाई पर रक्षा सूत्र बांधती आई हैं। यह पर्व हिंदुओं का एक प्रमुख त्यौहार है जो श्रावण के महीने में पड़ता है। यह त्यौहार भाई बहन को भावनात्मक तौर पर जोड़ता है। राखी का यह त्यौहार मुख्य रूप से भारत, नेपाल और मलेशिया तथा उन सभी देशों में मनाया जाता है जहां हिंदू रहते हैं। रक्षाबंधन पर्व को मनाने के पीछे और भी मान्यताएं हैं। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार प्राचीन काल में देवताओं और राक्षसों के बीच महायुद्ध हुआ, जिसमें देवताओं की हार हुई। राजा इंद्र बृहस्पति गुरु के पास गए। बृहस्पति देव ने उनको एक ताबीज दी, जिसे इंद्र की पत्नी ने उनकी कलाई पर बांधा था। उसके बाद इंद्रदेव ने राक्षसों को युद्ध में हराया और अपना सिंहासन वापस हासिल किया। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.